यादवों का 30 प्रतिशत वोट बैंक छिटक चुका है और एमएलसी चुनाव के बाद आरजेडी का 30 प्रतिशत और यादव वोट बैंक छिटक जाएगा। कुछ लोग जो लालू यादव के इर्द गिर्द दलाल लोग घूम रहे हैं, वो आरजेडी पार्टी का बंटाधार कर देंगे। ये बात आरजेडी के बड़े नेता माने जाने वाले Lakshman Yadav ने कही है, जो कभी लालू यादव के काफी करीबी थे, लेकिन अब दरभंगा से एमएलसी चुनाव को लेकर पार्टी लाइन से अलग होकर दावा ठोक दिया और ये कहा कि आरजेडी की तरफ से शिवशंकर यादव को टिकट दिया गया है, लेकिन शिवशंकर यादव को कोई भी नहीं जानता है, वो पैसों के बल पर जो है वो टिकट उन्होंने खरीदा है। ये एक बड़ा आरोप लालू यादव के काफी करीबी माने जाने वाले Lakshman Yadav ने लगा दिया है और दरभंगा जो एमएलसी का क्षेत्र है वहां से चुनावी मैदान में उतर चुके हैं और ये कहा कि अधिकतर जो पंचायत स्तर के प्रतिनिधि हैं वो उनको जानते हैं और आप किसी से भी जाकर पूछ लीजिए, वो आपको हमारा नाम बताएगा, ना कि शिवशंकर यादव। और जिस तरीके से आरजेडी आला कमान फैसला ले रही है, इससे आने वाले वक्त में आरजेडी को बड़ा नुकसान हो सकता है। तो आरजेडी में लगातार बगावत के सुर उठ रहे हैं। पहले ही भले ही पूर्व विधायक गुलाब यादव, इसके अलावा पूर्व विधायक महेश्वर सिंह को पार्टी से निकाल दिया गया, क्योंकि वहां उन्होंने अपने प्रत्याशी को एमएलसी के लिए चुनाव में, चुनावी मैदान में उतार दिया, जबकि आरजेडी की तरफ से किसी और को टिकट दिया गया था। यह संदेश दी गई कि अगर कोई भी पार्टी के खिलाफ बगावत करेगा तब उसे पार्टी से छह साल के लिए निष्कासित कर दिया जाएगा। उसके बाद भी आरजेडी के अंदर जो है वो बगावत थमने का नाम नहीं ले रहा। दूसरी तरफ नवादा से खबर है, जहां पर श्रवण कुमार कुशवाहा को बाकायदा एमएलसी का टिकट दिया गया। इसके बाद वहां के राजद जिलाध्यक्ष महेंद्र कुमार ने इस्तीफा दे दिया और फिर मामले को संभालने के लिए पटना से शक्ति यादव पहुंचे थे और ये कहा कि आरजेडी जो है अब ए टू जेड पार्टी बनने की ओर अग्रसर है और ये आरजेडी के लिए फायदेमंद है, इसलिए तमाम आरजेडी कार्यकर्ताओं को श्रवण कुमार कुशवाहा का समर्थन करना चाहिए। लेकिन नवादा में भी जो जमीनी कार्यकर्ता हैं उनमें गुस्सा है और पार्टी के अंदर अब बगावत के सुर उठने लगे हैं और साफ तौर पर यह कहा जा रहा है कि इससे तेजस्वी यादव को नुकसान हो सकता है और जिनको टिकट नहीं मिला है वो और उनके समर्थक ये आरोप लगा रहे हैं कि एमएलसी की टिकटों को पैसों, पैसे लेकर के उन्हें बेचा जा रहा है। ये एक बड़ा आरोप लग रहा है। और दूसरी तरफ बता दें कि लगातार Tejashwi Yadav A to Z party की बात कर रहे हैं, इसलिए इस बार लगभग 50 प्रतिशत सीटों पर सवर्णों को टिकट दिया गया और इसको लेकर जो तमाम सत्ता पक्ष के नेता हैं उन्होंने तंज भी किया कि आरजेडी कहती तो है कि वो गरीब गुरबों अति पिछड़ों की पार्टी है, दलितों की पार्टी है, लेकिन एमएलसी की 50 प्रतिशत टिकटों को बाकायदा सवर्णों को दे दिया। और दूसरी तरफ अगर आप देखें तो बीजेपी भी नित्यानंद राय को बाकायदा आगे कर रही है। कहा जाता है कि बीजेपी की तरफ से अगर कोई मुख्यमंत्री का उम्मीदवार होगा तो वो नित्यानंद राय हैं जो यादव समाज से आते हैं। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस के बारे में खबर यह है कि पप्पू यादव अपनी पार्टी का विलय जो है वो कांग्रेस में कर सकते हैं और कांग्रेस चाहती है कि एक मजबूत जो है वो यादव चेहरा उनको मिल जाए। और ये पूरा मसला जो है, ये पूरा चक्रव्यूह जो है वो तेजस्वी यादव के लिए रचा जा रहा है, क्योंकि तेजस्वी यादव जब ए टू जेड की पार्टी की बात कर रहे हैं तो स्वाभाविक तौर पर जो आरजेडी में यादव नेता है उनके अंदर नाराजगी आएगी और इसका फायदा अन्य सियासी पार्टियां जो हैं वो उठाना चाहती हैं। आपको याद होगा 2020 के बाद जो उपचुनाव हुए उसमें तारापुर से पूर्व मंत्री जयप्रकाश नारायण यादव की बेटी का टिकट काट दिया गया। उसके बाद भी वहां के लोकल जो आरजेडी कार्यकर्ता थे उन्होंने बगावत की। हालांकि उसके बाद तेजस्वी यादव ने पूर्व मंत्री से बातचीत की, पूरे मामले को सुलझा लिया। लेकिन लगातार अब एमएलसी चुनाव को लेकर जब टिकटों का बंटवारा हो चुका है और दो आरजेडी नेता को पार्टी से बर्खास्त भी किया गया, छह साल के लिए निष्कासित कर दिया गया, ये मैसेज देने की कोशिश की गई कि आला कमान पीछे नहीं खिसकेगा। अगर कोई भी पार्टी के खिलाफ जाकर अपने प्रत्याशी उतारता है या खुद उतरता है या अपने किसी पत्नी सगे संबंधी को उतारता है तो उस नेता को पार्टी से निष्कासित कर दिया जाएगा। उसके बाद भी अब आरजेडी में बगावत थमने का नाम नहीं ले रहा। और दरभंगा से Lakshman Yadav, जो कभी लालू यादव के काफी करीबी माने जाते थे, उन्होंने भी मोर्चा खोल दिया है और उन्हें इस बात का कोई डर नहीं है कि उन्हें आरजेडी से निकाल दिया जाए। वो कह रहे हैं कि दरभंगा से शिवशंकर यादव को टिकट मिला है, लेकिन उनको जमीनी स्तर पर कोई नहीं जानता है। और Lakshman Yadav यह दावा कर रहे हैं कि दरभंगा से अगर वो चुनावी मैदान में उतरेंगे तब उनकी जीत सुनिश्चित है। तो साफ तौर पर एमएलसी का चुनाव होना है और इसमें जिस तरीके से आरजेडी के अंदर बगावत हो रही है, इसका फायदा एनडीए गठबंधन को मिल सकता है, क्योंकि हालांकि लालू यादव दावा करते हैं कि 70 से 80 प्रतिशत पंचायत लेवल पर हमारे लोग जीत कर आए हैं, लेकिन जिस तरीके से बगावत छिड़ी है इसका खामियाजा आरजेडी को भुगतना पड़ सकता है। तो क्या जो आरजेडी आला कमान है क्या इन सारे मसलों को संभाल लेगा? ये देखने वाली बात होगी। हमारी नजर बनी रहेगी, आप देखते रहे Janta Junction. जैसे ही कुछ नया पॉलिटिकल डेवलपमेंट होगा, कुछ नया नई सियासी बयानबाजी होंगी, तो हम उसे आपको लगातार रूबरू कराते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।